नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक पूरे मध्य प्रदेश का मौसम बदल रहा है और मध्य प्रदेश के विभिन्न इलाकों पर अगले 24 से 48 घंटों के दौरान कुछ जगहों पर छिटपुट तो कुछ जगहों पर भारी मौसम में बदलाव के साथ बरसात होगी। आप सभी को पता होगा दोस्तों, पूरे मध्य प्रदेश का जो है गर्मी से राहत तो मिल गई है, लेकिन अगले चौबीस घंटों के दौरान जबलपुर सहित अनेक इलाकों का मौसम बदलेगा। मौसम विभाग की माने तो जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद, सिंगरौली, उमरिया, रतलाम, राजगढ़, देवास, छतरपुर, अलीराजपुर, बुरहानपुर, भिंड, सागर, नीमच, दतिया, पन्ना, सीहोर, रीवा, सिवनी, शहडोल, दमोह, टीकमगढ़, झाबुआ, इंदौर, मुरैना, नरसिंहपुर, बालाघाट, मंडला, छिंदवाड़ा, बैतूल, अनूपपुर, आगर, निवाड़ी सहित सभी जिलों की मौसम की जानकारी बताऊंगा। तो इन जिलों में से अगर आप कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मौसम विभाग का मानना है कि इस बार मानसून जो है दो दिशाओं से आगे आएंगे और जबलपुर की तरफ से मध्य प्रदेश में प्रवेश करेंगे और दोस्तों इसमें दूसरा इंदौर की तरफ से मध्य प्रदेश के आसमान में छाए रहेंगे और मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर बारिश दोस्तों एक दिन देरी में हो सकती है और झमाझम बरसात होगी। मध्य प्रदेश मौसम विभाग की माने तो दोस्तों जबलपुर, शहडोल के संभाग के आसपास के इलाकों में अगले चौबीस घंटों के दौरान मौसम बदलेगा और पिछले चौबीस घंटों की बात की जाए तो बताया जा रहा है कि सुबह आठ बजे के करीब ही जो है कई जगहों पर बरसात हुई है। दतिया में दो पॉइंट छह एम एम, नौगांव में दो पॉइंट चार एम एम, खजुरा में दो एम एम, दमोह में एक एम एम, सतना में जीरो पॉइंट तीन एम एम, ग्वालियर में जीरो पॉइंट दो मिलीमीटर और जबलपुर में दोस्तों बूंदाबूंदी देखने को मिली। मौसम विभाग की माने तो कई जगहों पर प्रबल संभावना बनी और अगले दो दिनों के दौरान हमें जो है कई जगहों पर एक से बढ़कर एक वेदर सिस्टम देखने को मिलेगा। और मौसम विभाग की माने तो नर्मदापुरम, उज्जैन समेत पश्चिमी मध्य प्रदेश में हल्की सी दोस्तों जो है तापमान में बढ़ोतरी हमें चार दिन के अंदर अंदर देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों मौसम विभाग ने बताया कि मध्य प्रदेश के विभिन्न इलाकों पर कई जगहों पर तेज हवाएं चल रही है और अभी दोस्तों कई जगहों पर जो है अब तेज गर्मी पड़ती हुई नजर आ रही है। बताया जा रहा है कि इंदौर, जबलपुर, भोपाल में दोस्तों और ग्वालियर में चालीस के आसपास और दोस्तों एक दो जिले पर चालीस के ऊपर तापमान चला गया है। लेकिन दोस्तों अच्छी बात यह भी है कि बहुत ही जल्द मानसून की एंट्री होगी और उसके साथ ही मौसम में अचानक बदलाव के साथ काफी ठंडा मौसम हो सकता है। और जबलपुर में भले ही चालीस इकतालीस के करीब तापमान हो, लेकिन दोस्तों बादलों की आवाजाही काफी अधिक रहेगी और तेज हवाएं चलेगी। कटनी में चार दिन चालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा और तेज हवाएं और बादलों की आवाजाही काफी अधिक रहेगी। भोपाल में पूरे एक सप्ताह के दौरान भारी बादलों की आवाजाही के साथ चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। सीधी में दोस्तों पूरे एक सप्ताह के दौरान चालीस इकतालीस के करीब तापमान और बादलों की आवाजाही रहेगी। बड़वानी में पूरे एक सप्ताह के दौरान चालीस इकतालीस के करीब तापमान जाएगा। ग्वालियर में तीन दिन बादल और चार दिन मौसम साफ रहेगा। धार में तीन दिन बादलों की आवाजाही के बाद काफी ज्यादा जगहों पर उतार चढ़ाव रहेगा। उज्जैन में पूरे एक सप्ताह के दौरान चालीस से इकतालीस के करीब तापमान जा सकता है। हरदा में चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। शिवपुरी में तीन दिन बादल छाए रहेंगे। मंदसौर में तीन दिनों के दौरान भारी से भारी बादल छाए रहेंगे। वहीं दोस्तों मौसम विभाग की माने तो रायसेन में चालीस इकतालीस के करीब तापमान है और बताया जा रहा है कि रायसेन में कई जगहों पर इकतालीस के करीब तापमान है तो बादलों की आवाजाही काफी अधिक देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों शाजापुर की बात की जाए तो यहाँ पर भी बादलों की आवाजाही काफी अधिक देखने को मिल रही है और मौसम विभाग की माने तो शाजापुर में अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान हमें और भी ज्यादा बादलों की आवाजाही के बीच दोस्तों उतार चढ़ाव लगातार तापमान में देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों मौसम विभाग की माने तो शाजापुर के साथ विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, सिंगरौली, उमरिया, रतलाम, राजगढ़, देवास, अलीराजपुर, बुरहानपुर, भिंड और सागर सहित अनेक इलाकों का मौसम में उतार चढ़ाव ऐसा ही देखने को मिलेगा। तो ये था आज का मौसम सिस्टम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।